हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-03 histography इतिहास-लेखन का इंपॉर्टेंट टॉपिक नंबर 9 पढ़ने जा रहे हैं। टॉपिक इंपॉर्टेंट है जिसके अंदर में हम बात करेंगे मुगल काल के दौरान में इतिहास-लेखन की प्रवृत्ति क्या रही, किस तरह से परंपरा था, इतिहास किस तरह से लिखा जाता था, ठीक है, इसके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। जब हम मुगल काल की बात करते हैं तो मेनली हमें डेट याद रखना है 1526। 1526 के अंदर में मुगल वंश की स्थापना होती है बाबर के द्वारा, जिसमें इब्राहिम लोदी को हराकर मुगल वंश की स्थापना की जाती है। अब जैसे ही मुगल वंश की स्थापना हुई तो उसके इतिहास-लेखन में हम बाबर से लेकर औरंगजेब तक का पूरा जो टाइम पीरियड है उसको हम कवर करते हैं। इन पूरे टाइम पीरियड के अंदर में बाबर से लेकर औरंगजेब तक के जो भी टाइम पीरियड रहा उसमें जितने भी शासक आए सभी ने इतिहास-लेखन के ऊपर में जोर दिया, इतिहास लिखा जा-, जाने लगा। तो उनके इतिहास-लेखन में किन चीज़ों पे बात की जाती थी, क्या लिखा जाता था, तो मेनली उनका इतिहास-लेखन जो था उनके शासन पद्धति के ऊपर में आधारित था कि किस तरह से वो शासन करते हैं, ठीक है, उनके वंशावली जो उनके पूर्वज रहे किस तरह से कार्य किया उनके बारे में लिखना, ठीक है, उनकी यात्राओं के बारे में लिखना, ठीक है, उनके जो नए नए रूल रेगुलेशन वो लिखना, मतलब एक तरह से बढ़ा चढ़ाकर उनकी बड़ाई की जाती थी या जो भी था वो दिखाया जाता था, ठीक है। तो इस तरह से इस चीज़ के बारे में हम बात करेंगे। अब देखो, जब हम इतिहास-लेखन की बात करते हैं तो इतिहास-लेखन को, इतिहास लिखने के लिए कोई व्यक्ति भी तो चाहिए, इतिहासकार भी तो जरूरत है। तो मुगल वंश के अंदर में ये देखा गया कि जितने भी शासक आए सभी शासकों ने एक इतिहासकार को रखा अपने पास में जो उनके बारे में लिख सके, ठीक है, उसके बारे में बता सके, लोगों तक आगे पहुंचा सके मैसेज, वो उस तरह से इतिहासकार की परंपरा शुरू हुई। बाबर से हम बात करते हैं। बाबर खुद भी एक लेखक था जिसने एक बुक लिखी तुजक ए बाबरी, ठीक है, तुजक, तुजक ए बाबरी करके उसने एक बुक लिखी जिसके अंदर में अपने पूरे शासनकाल के बारे में बताया, ठीक है, कि किस तरह से भारत का जीवन का व्यापन है, जीवन काल है, जीवन के किस तरह से जीते हैं लोग, जीवन जी, जनजीवन किस तरह का है भारत का, भारतीय संस्कृति किस प्रकार की है, ठीक है, वहाँ पे सोना चांदी अर्थव्यवस्था किस प्रकार की, कितने समृद्ध हैं वो बताया। साथ साथ में उसने इस बात पे भी जोर दिया कि जो भारतीय शासक हैं, जो राजा हैं भारत के, ठीक है, वो क्या है, विश्वासघाती हैं, वो धोखेबाज हैं। धोखेबाज कहने के यहाँ पे दो सूरत था, दो कंडीशन था। पहला कंडीशन ये था कि वो मुगलों के प्रति धोखेबाज है, ठीक है, मुगल के प्रति धोखेबाज है। और दूसरा कंडीशन यहाँ पे ये मिला कि वो जो भारतीय, एक भारतीय दूसरे भारतीय के प्रति ही धोखेबाज है, ये दूसरा कंडीशन देखने के लिए मिलता है, ठीक है, समझ में आता है। तो तुजुक ए बाबरी बाबर के द्वारा लिखा गया, जिसे आगे चल के बाबरनामा के नाम से भी जाना गया, ठीक है, जिसके अंदर में भारत की अर्थव्यवस्था, भारत के सोना चांदी, ठीक है, उनकी प्रशासन व्यवस्था, भारत के राजाओं के बारे में डिस्कस किया गया, ठीक है, वहाँ के जनजीवन के बारे में डिस्कस किया, ठीक है, तैमूर के शासनकाल से लेकर अपने शासनकाल तक का उसने डिस्कस किया। तो ये सभी मुद्दों के बारे में तुजुक ए बाबरी में बात किया गया, जिसे आगे चल के बाबरनामा के नाम से भी जाना गया, ठीक है, समझ में आता है। अब उसके बाद जैसे ही बाबर का टाइम पीरियड खत्म हो गया, भैया चलो बाबर चला गया, उसके बाद अकबर की बारी आती है, ठीक है, अकबर, अकबर, अब अकबर के शासनकाल में क्या हुआ है कि अकबर ने इतिहास लिखने के लिए उसमें थोड़ा सा परिवर्तन किया, ठीक है, पद पर परिवर्तन किया और एक ना विद्वानों का, सात विद्वानों का अलग से एक टीम गठन किया, परिषद का गठन किया, जिसने ये बोला गया कि आपको पैगंबर मोहम्मद जो इनके प्रॉफिट मतलब गॉड हैं, भगवान हैं, जिनको मैसेंजर ऑफ द गॉड बोला जाता है, तो पैगंबर मोहम्मद से लेकर अकबर तक का पूरा जो शासनकाल रहा है, ठीक है, वहाँ तक का पूरा इतिहास लिखो, जिसमें अलग अलग लोगों को अपॉइंट किया गया। टोटल सात पर लोगों का पूरा एक टीम था, विद्वान थे, अलग अलग जगह से लाया गया उन्हें, ठीक है। उस बुक का नाम क्या दिया गया, तो तारीख ए इल्फी, ठीक है, तारीख ए इल्फी करके नाम दिया गया, जो अकबर के द्वारा लिखा जाना था। यह इतिहास लेखन के अंदर में एक परिवर्तन का दे, देखा जाता है और एक महत्वपूर्ण कदम माना जाता है कि चलो इसके अंदर में बहुत सारी चीज़ें हमें पता चलेंगी। पर अकबर इस बुक से सेटिस्फाई नहीं हुआ, ठीक है, उसके वो इस तरह की चीज़ें नहीं मिली जो उसको चाहिए थी, ठीक है। उसके बाद दो बेगमें आती हैं जो बुक लिखना चाहती हैं और अकबर द्वारा उसे परमिशन दी जाती है, जिसमें बेगम वजियत विमात करके मिलती है, एक बेगम आती है जिनके द्वारा तजरीकात ए हुमायूं लिखा गया, जिसके अंदर में हुमायूं के बारे में पूरा जिक्र किया गया कि हुमायूं का किस तरह से जीवन व्यापन रहा, किस तरह से पूरा शासनकाल रहा, किस तरह से व्यवस्था रही, हुमायूं के बारे में जिक्र किया गया। ये बुक किसके द्वारा लिखा गया, तो बेगम वाजियात के द्वारा लिखा गया। बुक का नाम था तज, तज, तजरीकित ए हुमायूं, ठीक है, तजरीकात ए हुमायूं करके बुक का नाम था। ये जो जितने भी नाम है ना, थोड़ा सा बोलने में गलती हो रहा है, रीज़न इसका है कि ये उर्दू में वर्ड है, ठीक है, तो थोड़ा सा आप एक बार रीचेक जरूर कीजिएगा जो भी नाम मैं बता रहा हूँ आपको, ठीक है। आगे एक और बेगम आती है, बेगम का नाम है जोहरा, ठीक है, जोहर आफ्ताबी, जोहर आफ्ताबी करके आती है। इनका, इनके द्वारा भी एक पुस्तक लिखी जाती है जिसका नाम होता है तजकिरात, तजकिरात उल वाकियात, ठीक है, तजकिरात उल वाकियात करके बुक लिखी जाती है, जिसके अंदर में शासन पद्धति किस तरह का था, किस तरह से व्यवस्था थी, बाबर का शासन क्या क्या था, अकबर का शासन क्या किस तरह से रहा, उन सभी चीज़ों के बारे में यहाँ पे डिस्कस किया गया, ठीक है। फिर आगे चल के अबुल फजल को अपॉइंट किया जाता है बाबर के द्वारा, ठीक है, वो मतलब अकबर के द्वारा अबुल फजल को, और अबुल फजल के द्वारा, ठीक है, ये बोला जाता है अकबर के थ्रू कि आपको बाबर से लेकर पूरा जो मेरा शासनकाल रहा है उसको कवर करना है और अच्छा सा पुस्तक लिखना है, मेरे लिए लिख के दे दो, ठीक है। तो अबुल फजल के द्वारा आईनी अकबरी लिखी जाती है, ठीक है। आईने अकबरी के अंदर में जिसमें अकबर का, अकबर के जो भी शासनकाल की जो भी घटनाएं रही, प्रमुख घटनाएं रही, उसको लिखा गया। धार्मिक नीति जिसके कारण से अकबर को जाना जाता था, धार्मिक नीति को लिखा गया। राजपूत नीति, राजपूतों के प्रति किस प्रकार की नीति बनाई अकबर ने, उसको डिस्कस किया गया। साथ साथ में आर्थिक वर्णन, उसके बारे में बात किया गया। प्रशासनिक व्यवस्था, किस तरह से वो प्रशासन को चलाता था अकबर, उसके बारे में डिस्कस किया गया। तो आईने अकबरी किसके द्वारा लिखा गया, तो अबुल फजल के द्वारा लिखा गया। अबुल फजल को किसने अपॉइंट किया, तो अकबर ने अपॉइंट किया कि भैया तुम मेरे बारे में इतिहास लिखो। आईने अकबरी को ही आगे चल के अकबरनामा के नाम से जाना गया, ठीक है, अकबरनामा के नाम से जाना गया, जिसमें अकबर के पूरे शासनकाल के बारे में जिक्र किया गया। और इस बुक के अंदर में मेनली क्या था कि पूरा बाबर से लेकर अपने टाइम पीरियड का, मतलब बाबर से अकबर तक का पूरा टाइम पीरियड को कवर किया गया। और इस पुस्तक को लिखने में ऑलमोस्ट सात साल का टाइम लगा अबुल फजल को, ठीक है, समझ में आता है। उसके बाद अगला शासक आता है जहांगीर, ठीक है। जहांगीर के द्वारा भी पुस्तक लिखने पे जोर दिया गया, जिसमें अब्दुल अब्दुल हलक करके एक व्यक्ति को अपॉइंट किया जाता है, अब्दुल हलक करके, ठीक है। और वो पुस्तक को लिख रहा होता है पर उसकी मृत्यु हो जाती है। उसके बाद नूर हलक करके उसका पुत्र होता है, जो लड़का होता है अब्दुल हलक का, वो लिखना शुरू करता है नूर हलक, नूरल हलक करके जो पुस्तक लिखी जाती है नूरुल हलक के द्वारा, तो उसका नाम था जब्द जब्दुल ए तारीख, जब्दुल ए तारीख करके बुक लिखी जाती है, जिसके अंदर में जहांगीर के बारे में जो भी टाइम पीरियड था, उसका टाइमलाइन था, उसके बारे में जिक्र किया गया कि किस तरह से उसकी शासन व्यवस्था थी, ठीक है। बाद में फिर एक और बुक लिखी जाती है जिसका नाम था बुक लेखक का नेहमत अल्फत हरबी, ठीक है, नेहमत हल्फत अरबी करके बुक लिखी गई, वो राइटर थे जिनके द्वारा बुक लिखी गई तारीख ए खान ए जहानवी, ठीक है, तारीख ए खान ए जहानवी ऐसा करके बुक लिखा गया, जिसके अंदर में जहांगीर का जिक्र किया गया, ठीक है, जहांगीर की शासन व्यवस्था का जिक्र किया गया, ठीक है। और एक और फिर आगे चल के एक और एक और बुक लिखी जाती है जहांगीर के ऊपर में, जिसमें तुझे के जहांगीर करके नाम लिख दिया गया, और जो पूरा जहांगीर की जो जीवन व्यवस्था था, ठीक है, जीवन व्यवस्था या आत्मव्यवस्था, जो मतलब पूरा जो उनका जीवन काल था ना, उसको यहाँ पे डिस्कस किया गया, जिस बुक का नाम क्या दिया गया, तुझके जहांगीर, ठीक है। अब आगे चलते हैं, शाहजहां का टाइम पीरियड आता है। शाहजहां के टाइम पीरियड में मोहम्मद आमीन, ठीक है, कामजवी करके एक इतिहासकार आते हैं, ठीक है, वो भी इनको इतिहास लिखने के लिए अपॉइंट किया जाता है शाहजहां का, जिसके द्वारा बादशाहनामा या फिर शाहजहांनामा लिखा गया। इसके शाहजहांनामा और बादशाहनामा के लेखक के कौन थे, तो मोहम्मद अमीन काजनावी करके यहाँ पे नाम आता है, ये थे, ठीक है। इन्होंने पूरा जो शाहजहां का टाइमलाइन था, जो पूरा टाइम पीरियड था कि उनके जो आए राजा बने किस तरह से हुआ, वो सारा कुछ शाहजहां के बारे में यहाँ पे जिक्र किया गया, ठीक है। फिर औरंगजेब की हम बात करते हैं तो औरंगजेब के टाइम में उमान उल्ला करके एक आते हैं इतिहासकार, जिनके द्वारा गंज ए बदू बद बदुई ऐसा करके इतिहास बुक लिखी गई, जिसके अंदर मेनली औरंगजेब के टाइम में जो उनकी व्यवस्था थी उसके बारे में जिक्र किया गया, ठीक है। औरंगजेब का किस तरह से शासन व्यवस्था था, कृषि व्यवस्था किस प्रकार था, कृषि आधारित एक तरह से एक बुक मानी गई, जिस बुक का नाम क्या दिया गया, गंज ए बद बदुई, ठीक है, समझ में आता है। तो ये पूरा मुगल काल का इतिहास लेखन था। अगर आप मुगल काल के इतिहास लेखन का क्वेश्चन का आंसर लिखते हो, अगर पेपर में पूछा जाता है, तो मेनली आपको कुछ बुक्स के नाम याद रखने हैं, कुछ ट्राई कीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा याद रखो, ठीक है। जिसमें सबसे पहले आप तुझे के बाबरी से शुरुआत करोगे, जिसको बाबरनामा भी बोला गया, जिसको खुद बाबर ने लिखा था, ठीक है। बाद में अकबर के टाइम पीरियड में अलग अलग बुकें लिखी गई, जिसमें दो बेगम आती हैं, जिसमें एक तो बेगम हुमायूं के बारे में पूरा लिखती है और दूसरा बाबर से लेकर अकबर तक का शासनकाल का जिक्र करती है। पहली बेगम का नाम था बेगम वाजियत, ठीक है, जिसके द्वारा तज़किरात ए हुमायूं लिखा गया, और दूसरी बेगम का नाम था जो, जोहर आफ्ताबी, ठीक है, इनके द्वारा भी बुक लिखी गई। साथ साथ में अकबर के द्वारा एक टीम का गठन किया गया था, परिषद का गठन किया था, जिसमें सात लोग थे, जिसके द्वारा जिसमें ये कहा गया था कि मोहम्मद पैगंबर से लेकर अकबर के शासनकाल का जिक्र करो, ठीक है, जिस बुक का नाम था तारीख़ इल्फी, ठीक है। फिर आईने अकबरी आ जाती है जो अबुल फजल के द्वारा लिखा गया, जिसे अकबरनामा के नाम से जाना गया। फिर जहांगीर के काल में भी बुक आती है, तीन चार बुक लिखी जाती है जहांगीर के काल में। बादशाहनामा और शाहजहाँनामा वो मोहम्मद अमीन के द्वारा लिखा गया, जो शाहजहाँ के टाइम पीरियड को दिखाती है। उसी के द्वारा उमान उल्लाह जो गंजी बदबुदुई करके आते हैं, जो औरंगजेब के टाइम पीरियड को दिखाते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से पूरा मुगल जो शासन था, मुगल काल था, उसको आप यहाँ पे दिखा सकते हो। तो टॉपिक इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा आप इसको फोकस कीजिएगा, पढ़िएगा, जिसको समझ में आए। वीडियो लेक्चर बेस्ड था इसलिए मैं ज़्यादा लिखा नहीं हूँ, वापस आपको समझाने की कोशिश किया हूँ। अगर फिर भी कहीं पर कुछ कन्फ्यूजन रहता है, डाउट रहता है, समझ में नहीं आया तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं बेझिझक, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के लिंक दिए हुए हैं। बट आप सभी स्टूडेंट से एक रिक्वेस्ट है, अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है और अगर आपको किसी और भी टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो कमेंट कीजिए, मैं उस टॉपिक पे वीडियो आपको बना दूंगा। एंड रिक्वेस्ट ये है कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, अपने दोस्तों तक लिंक जरूर शेयर करें, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग The E Nub के साथ जुड़ सके और हमें भी मोटिवेशन मिले। तो friends, thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.